अपने एलिमेंट्स पे रिवर्ब ऐड करने के लिए या तो तुम डायरेक्टली उनको ट्रैक पे डाल सकते हो या फिर एक अलग रिवर्ब का ट्रैक बना के सेंड्स का यूज करके रिवर्ब ऐड कर सकते हो। आज की वीडियो में हम Fruity Reeverb के बारे में बात करने वाले हैं, बट अगर तुम्हें इन जनरल रिवर्ब के बारे में जानना है तो ये वीडियो देख सकते हो। आज के केस के लिए मैं डायरेक्टली अपने स्नेयर के ट्रैक पे रिवर्ब डालूंगा। तो Fruity Reeverb खोलते ही तुम्हें इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। एक बार सुन के देखते हैं कि डिफॉल्ट सेटिंग्स के साथ कैसा साउंड कर रहा है रिवर्ब। तो रिवर्ब डालते ही सबसे पहले हम ये जो वेट वाली नॉब है इसका अमाउंट अभी के लिए इंक्रीज करते हैं, जिससे हमारे रिवर्ब का अमाउंट इंक्रीज होगा। वेट वाली नॉब में सिर्फ हमारा रिवर्ब सुनाई देता है और ये जो ड्राई वाली नॉब है इसमें सिर्फ हमारा स्नेयर सुनाई देगा। तो अगर ड्राई वाली नॉब को मैं एकदम जीरो कर दूं तो तुम्हें सिर्फ रिवर्ब सुनाई देगा, स्नेयर नहीं सुनाई देगा। ये जो ई आर वाला फेडर है इसकी बात हम बाद में करेंगे। अभी के लिए आते हैं ये डिले वाली नॉब पे। तो डिले का मतलब है यहाँ पे प्री डिले। तो नॉर्मली एक डिले प्लगइन या फिर इस डिले वाली नॉब में कंफ्यूज मत होना। प्री डिले से कंट्रोल होता है कि हमारी साउंड प्ले होने के बाद रिवर्ब कितनी देर में एक्ट करेगा, रिवर्ब कितनी देर में स्टार्ट होगा। तो अगर मैं प्री डिले को बहुत ज्यादा बढ़ा दूं तो तुम नोटिस करोगे कि वो काइंड ऑफ एक डिले की तरह ही साउंड करेगा। बट अगर मैं प्री डिले को बहुत कम कर दूं तो एकदम स्नेयर के साथ साथ ही हमारा रिवर्ब स्टार्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पे मैं प्री डिले को थोड़ा सा बढ़ाऊंगा, जिससे हमारा जो स्नेयर का एकदम हिट आ रहा है, जो ट्रांजिएंट है, वो भी रिवर्ब में ना चला जाए और उसका जो हिट है वो काफी अच्छे से फील हो हमें। तो मैंने बहुत थोड़ा सा प्री डिले बढ़ाया है और ये जो टेम्पो वाला स्विच है इसको ऑन करके तुम अपने प्री डिले को अपने टेम्पो से सिंक कर सकते हो, जिससे तुम अपने प्री डिले का time quarter note, eighth note, sixteenth note इस टाइप से सेट कर सकते हो। बट आज के लिए मैं इसको ऑफ रहने दूंगा। उसके बाद आते हैं साइज पे। तो साइज बहुत सिंपल है, हमारे रूम का साइज वो बताता है। एक बार सुन के देखते हैं कि एक स्मॉल रूम साइज और एक बड़े रूम साइज में क्या डिफरेंस है साउंड में। तो स्नेयर के साउंड के लिए मेरे को थोड़ा बड़ा सा ही रूम साइज अच्छा लग रहा है, तो इसको सेट करते हैं एक बार सुन के। यहाँ पे अच्छा लग रहा है अभी के लिए, यहाँ पे छोड़ देते हैं। उसके बाद है हमारी डिफ्यूजन की नॉब। तो पहले इसको सुनते हैं और उसके बाद मैं बताऊंगा कि इससे क्या होता है। तो जैसे तुमने नोटिस किया कि जब भी हम डिफ्यूजन को कम करते हैं तो एक एक रिफ्लेक्शन जो हमारे रिवर्ब की है वो सुनाई देती है, काइंड ऑफ अ डिले की तरह ही। बट जितना हम डिफ्यूजन को बढ़ाएंगे वो उन रिफ्लेक्शंस को स्मूथ कर देगा, जिससे हमारा रिवर्ब काफी एम्बिएंट सा साउंड करता है। तो आज के केस के लिए मैं डिफ्यूजन को फुल पे ही रखूंगा, बाद में देखते हैं अगर एडजस्ट करने की जरूरत पड़ती है तो। उसके बाद है हमारी मॉड्यूलेशन और स्पीड की नॉब। तो ये बेसिकली जो स्पीड की नॉब है ये हमारी मॉड्यूलेशन की स्पीड को कंट्रोल करता है। मॉड्यूलेशन को हम जितना बढ़ाएंगे वो रैंडमली हमारे रिवर्ब में उतनी वेरिएशन ऐड करेगा। तो मॉड्यूलेशन को सुनने के लिए मैं ड्राई वाली नॉब को एकदम जीरो कर दूंगा, जिससे तुम अच्छे से सुन पाओ कि मॉड्यूलेशन कर क्या रहा है। तो एक बार मैं मॉड्यूलेशन को एकदम बंद रहने देता हूँ, सुन के देखते हैं। और अब मैं मॉड्यूलेशन और मॉड्यूलेशन स्पीड दोनों को फुल कर देता हूँ।
तो जैसे तुमने सुना कि ये थोड़ा डिफरेंट सा इफेक्ट ऐड कर रहा है जो मुझे आज के केस के लिए तो अच्छा नहीं लग रहा है। और मैं पर्सनली बताऊँ तो मैं यूजुअली भी इसको एकदम जीरो ही रहने देता हूँ, मुझे मॉड्यूलेशन इतनी अच्छी नहीं लगती है। बट अगर तुम्हें पर्पसली कहीं पे इस टाइप का कुछ इफेक्ट डालना हो तो वहाँ पे डाल सकते हो। तो ये बेस और क्रॉसओवर के बारे में बात करने से पहले हम डिके के बारे में बात करते हैं। डिके मतलब कि हमारा रिवर्ब की जो टेल है, जो हमारा रिवर्ब है, वो कितनी देर तक सुनाई देगा। फॉर एग्जाम्पल ये जो डिके है, इसको अगर अभी मैं चार सेकंड के आसपास सेट कर दूं तो तुम नोटिस करोगे कि जो हमारा रिवर्ब है वो चार सेकंड बाद पूरा फेड आउट हो जाएगा। वन टू थ्री फोर, बहुत स्मूथली वो चार सेकंड में फेड आउट हो गया। जितना तुम डिके को बढ़ाओगे उतना टाइम बढ़ेगा, जितना कम करोगे उतना टाइम कम होगा। तो रिवर्ब को क्लीन साउंड करवाने के लिए मैं डिके को इस तरह सेट करूंगा कि किसी भी स्नेयर की जो रिवर्ब टेल है वो हमारे दूसरे स्नेयर की रिवर्ब टेल से क्लैश ना करे, वो एक बिल्डअप ना क्रिएट करे। अब बात करते हैं ये बेस और क्रॉसओवर की। तो क्रॉसओवर को तुम समझ सकते हो एक कंप्रेसर के थ्रेशोल्ड नॉब की तरह। जिस भी फ्रीक्वेंसी पे हम क्रॉसओवर को सेट करेंगे, ये जो बेस वाली नॉब है इसका इफेक्ट उन फ्रीक्वेंसीज के नीचे की फ्रीक्वेंसीज पे आएगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको फुल करके 2000 पे सेट कर दूं तो 2000 के नीचे की जितनी भी फ्रीक्वेंसीज हैं उन पे इस बेस वाली नॉब का इफेक्ट आएगा। अब ये बेस वाली नॉब क्या है, तो जैसे मैंने अपना डिके 1.5 पे सेट किया है, थोड़ी आसान मैथ्स के लिए इसको 2 सेकंड्स मान लेते हैं अभी के लिए, क्योंकि मेरे को इतनी मैथ्स नहीं आती, इसको कर ही देते हैं एक्चुअली 2 पे। तो अब हमारा डिके 2 सेकंड्स पे है और ये जो बेस वाली नॉब है वो 100% पे है। तो अब अगर मैं बेस को बढ़ा के 200% कर दूं तो हमारा जो डिके है जो 2 सेकंड्स का है वो 4 सेकंड्स का डिके हो जाएगा क्रॉस ओवर के नीचे वाली फ्रीक्वेंसीज में। बेसिकली इसने 2 सेकंड्स के डिके टाइम को 200% कर दिया, जिसका मतलब है 4 सेकंड्स। अगर मैं इसको कम करके 20% कर दूं तो क्रॉस ओवर की नीचे वाली फ्रीक्वेंसीज पे जो हमारा डिके टाइम है वो 20% हो जाएगा। बाकी मैथ्स तुम कर लो। तो आज के केस के लिए मेरे को डिफॉल्ट पे ही अच्छा लग रहा था तो मैं इसको डिफॉल्ट पे ही छोड़ देता हूँ। उसके बाद है हमारी Dampening की knob. Basically dampening high shelf की तरह वर्क करता है, वो हमारी हाई फ्रीक्वेंसीज में डिप डालेगा जितना हम इस नॉब को कम करेंगे। तो अगर मैं इस नॉब को पूरा ओपन कर दूं तो तुम नोटिस करोगे कि हमारा जो स्नेयर का रिवर्ब है वो काफी ओपन ओपन और एयरी सा साउंड करेगा। अब अगर मैं इसको एकदम कम कर दूं तो तुम नोटिस करोगे कि हमारा जो रिवर्ब है वो काफी दबा दबा साउंड करेगा, उसका हाई एंड काफी कम लगेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा ओपन साउंड चाहिए मेरे को, तो मैं Dampening को थोड़ा सा बढ़ाऊंगा। अब बात करते हैं ER के बारे में, जिसका मतलब है अर्ली रिफ्लेक्शंस। इसके बाद की थोड़ी सी ऑडियो में कुछ ग्लिचेस थे तो थोड़ा सा पार्ट फिर से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो बेसिकली जो अर्ली रिफ्लेक्शंस होती है वो हमारे रिवर्ब की जो स्टार्टिंग की रिफ्लेक्शंस होती हैं, जो फर्स्ट रिफ्लेक्शंस होती है, उनके लेवल को एडजस्ट करता है। तो एक बार इसके लेवल को कम करके सुनते हैं और एक बार ज्यादा करके सुनते हैं और डिफरेंस नोटिस करते हैं। तो जैसे तुमने नोटिस किया कि अर्ली रिफ्लेक्शंस बढ़ा रहे हैं हम जब, तो हमारा स्नेयर थोड़ा सा ब्राइट साउंड कर रहा है, तो आज के लिए मैं इनको थोड़ा सा बढ़ाऊंगा। उसके बाद है हमारी नीचे ये SEP मतलब सेपरेशन की नॉब। इसको हम जितना लेफ्ट की तरफ ले जाएंगे हमारा जो रिवर्ब है वो उतना वाइड साउंड करेगा, उसकी स्टीरियो सेपरेशन बढ़ जाएगी। एक बार सुन के देखते हैं। और जितना हम इस सेपरेशन वाली नॉब को राइट पे लेके जाएंगे उतना हमारा रिवर्ब मोनो होता रहेगा, उसकी स्टीरियो सेपरेशन कम होती रहेगी।
तो आज के लिए मैं इसको डिफॉल्ट पे ही रहने दूंगा, मेरे को स्टीरियो सेपरेशन नहीं छेड़नी है। उसके बाद बहुत ही सिंपल नॉब्स, एक लो कट और एक हाई कट, जो तुम एक नॉर्मल EQ से भी कर सकते हो, बट आज के लिए मैं यहीं से कर देता हूँ। उसके बाद ये जो मिड और साइड वाला स्विच है, इसको अगर तुम मिड पे रखोगे तो हमारा जो रिवर्ब है वो स्टीरियो साउंड करता है, वो एकदम मिड पे तो नहीं आता। और अगर हम इसको एकदम साइड पे ले जाते हैं तो हमारा जो रिवर्ब है वो सिर्फ साइड्स में सुनाई देगा। एक बार ड्राई को मैं जीरो करता हूँ और सुन के देखते हैं। तो इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए, बहुत ही सिंपल प्लगइन है, आई होप तुम्हें समझ आया हो। और अगर तुम्हें इन डेप्थ रिवर्ब के बारे में सीखना है तो ये वाली वीडियो जरूर देखना। I am Shashwat and I will see you guys in the next video.